Hey everyone, my name is Deep Shikha Goswami, welcome back to the YouTube channel of Testbook Super Coaching आज हम आपके साथ में बात करने वाले हैं, आपके 5-10 मिनिट जो इस पर्टिकिलर वीडियो को आप देखोगे न, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टन होने वाले हैं आज मैं आपके साथ में वो सारी चीज़े, वो सारी strategies, वो सारी important बाते शेयर करूँगी जो अगर आप सुनके जाते हो, definitely आपके marks improve होंगे, आप जो छोटी-छोटी silly mistakes करते हो, उनसे आप बच पाऊगे and सबसे important बात कि आपका जो target है, उसमें आप परिशान नहीं होगे, उसको अचीव करने में बहुत अराम से आप कर पाऊगे तो exam hall strategy to score 160 plus marks, आप ये करके देखो and उसके बाद मुझा आपके बताना कि आपका जो experience है वो कैसा रहा, ठीक है अभी तक हम इतने questions कर चुके हैं, सीरीज में बाकी telegram group अगर आप में join नहीं किया है, अभी तक make sure करके कर लीजे because सारी important updates, सारी important pdfs, etc, discussions, वगेरा, सब कुछ वहीं होता है, आप मुझे directly interact भी कर सकते हैं तो definitely आप आपर join कर लीजे for all the updates, now आगे चलते हैं, यहाँ पर दो free classes हो रही है फिलहाल, एक YouTube पर और एक आपका master class, YouTube का timing है, 8.30 pm daily basis पर master class का जो timing है, वो है daily basis पर 2.30 pm फिलहाल के लिए, ठीक है, तो make sure इन classes में आप present है, आगे चलते हैं, यहाँ पर gate का जो course है, वो already start हो चु और आप उन sessions का part है, एक important update आप लोगों के लिए यह है, आप देख सकते हैं कि आपके लिए एक offer चल रहा है, जहाँ पर आप 10,832 में, basically होता क्या है, मैं आपको समझाती हूँ, सबसे पहली चीज तो यह है कि 29th of December को आपका new batch जो है, वो launch हो रहा है 29th of December से, मतलब का जो वो batch हम launch करने वारे है, complete course का पढ़ाने के लिए, वो start हो रहा है आपका Jan से, first week of Jan में start हो जाएगा, apart from that, येट का course और चल ही रहा है, तो if you want to join with us for the complete preparation, तो आपको before and शुरुआत से ही कर लेना है, last moment का wait नहीं करना है, दूसरी चीज, कई बार क्या होता है, आपको बच्चे म पास प्रो भी मिल रहा है साथ में, जहाँ पी वाई क्यों मौक्ते सब प्रैक्डिस कर सकते हो, ठीक है, और इस amount में आपको exam date तक की validity का, आपको ऐसा नहीं बोल रहे है कि इस date ये date ये date ये 6 महीने नहीं, exam date तक की validity का आपको subscription मिल रहा है यहाँ पर, ठीक है, तो इसके discount मिल रहा है आपको, अगर इसमें कुछ और discount चाहिए या कुछ और हो सकता है, possibility, यह सबसे important बात हो है कि इक बार लगा के देखना, ठीक है, बागी कोई और offer चल रहे होंगे, तो let me know, एक बार मुझे पूछ से पूछ लेना, जब subscribe करने जा रहे होगे, अगर उस वक्त बारे में भी बता दो, ठीक है, चलिए, अब बात आती है, exam hall strategy की, तो मैं 3-4 points में इसको लेकर चलूँगी, सबसे पहली बात आती है, time management, ठीक है, time management, देखो यह सबसे important बात है, because बच्चे क्या करते हैं, सबसे ज्यादा गरबड़ी इधरी करते हैं, बच्चे सबसे करते हो, और फिर, mostly बच्चे कई बार आके क्या बोलते हैं, कि माम हम तो पूरे questions ही नहीं पढ़ पाए, last questions थे C section के वो तो बहुत असान थे, हम पढ़ी नहीं पाए, because होता क्या है, कि C section में भले ही आपको 25 questions करने हो, लेकिन पढ़ने तो 75 के 75 पढ़ेंगे, ना, है ना, तो अरेंज, एक और में होता है, syllabus-wise जैसे कि सबसे पहले आपके biochem के question होगे, then cell biology, then molecular biology, then cell signaling, वगेरा, वगेरा, तो जिस topics को आपने अच्छे से पढ़ा है, आप उनके questions को सबसे पहले beforehand solve कर लो, and accordingly फिर आगे बढ़ो, यह तो पहली बात हो गई, और जिन areas को पढ़ा ही नह करना है, paper हमेशा आपको 2 rounds में करना है, सबसे पहला round जो होगा, first round जो होगा, उसमें आप एकदम short short questions को करेंगे, attempt, जिसमें एकदम भी आपको chance नहीं लेना है, ठीक है, जितने भी questions हो पाए उस round में, लेकिन short short questions करोगे, जहां पे थोड़ा सबी dicey condition है, उसको attempt उस point पे नही बढ़ जाओगे, third point यहां पर आजाता है, कि आपको कैसे questions को select करना है, तो questions आपको select करना है, for example, match the following जहां देखे, फटाफट चे दोड़ जाओ, ठीक है, graph वाले questions जहां देखे, diagram वाले questions जहां देखे, experiment जहां पर दिखाई दे आपको, ठीक है, multiple statement वाले questions दिखाई दे जहा पर आपको ABC, ABD है न, तो यह सारे questions आपकी priority होने चाहिए, because इन में elimination is very easy, plus अगर graph, diagram यह experiment है, तो question के अंदर ही आपको उसका answer मिल जाएगा, आपको बाहर से कुछ जूण के mostly नहीं करना पड़ता है, ठीक है, prior knowledge की भी at times requirement वाहां पर नहीं होती है, समझ गए बात को, तो इन चीजों को पहले apply करो गया, ठीक है, फिर D point यहाँ पर आता है, कितना समय आपको देना है, तो अगर मैं sections की बारे में बात करती हूँ, तो सबसे पहले तो order देख लेते हैं, देखो order में न, सबसे पहले आपको C section करना है, then A करना है, then B करना है, बाकी आपका comfort zone जिसमें section दोनों में ही आपको बहुत सारा logic apply करना है, right, B में तो पूरा factual nature है mostly, मतलब 90% factual है, 10% conceptual है भी तो चल जाएगा, लेकिन यहाँ पे पूरा ही almost conceptual होता है, और अगर आपको पता है, पता है, नहीं पता, नहीं पता, right, तो B में तो वैसे काम चला लोगे, बट C और A में आपको logical analysis जो है वो यहाँ पर apply करना रहेगा और उसके basis पर आपके answers आएंगे, similarly A में भी reasoning रहेगा, quant रहेगा, ठीक है, और सबसे ज़्यादा marks का भी यही section है, तो सबसे पहले आपको C section करना है, फिर A, फिर B, first round में आपने paper को किया, ठीक है, इस तरीके से निप्टा आया, एन उस के बाद, पापस से second round पे आओगे, और बाकी जो questions आपने review के लिए mark किये थे, उनको को अब आप करोगे, ठीक है, और review के लिए mark आपके options को करोगे, यह भी बता देती हूँ मैं आपको, देखो, जब first round में आप paper करोगे, तो आप 100% जहाँ पे आप sure हो, उन questions को करोगे, ठी जो, ऐसे questions को आप review के लिए mark करोगे, और ऐसे questions को अब आप यहाँ पर solve करोगे, second round में, ठीक है, third point आपका है कि भाई, ego पे नहीं लेना है किसी भी question को, बच्चे क्या करते हैं, बच्चों को लगता है एक question पकड़ा, और उसमें बहुत सारा time invest कर दिया, उसी को पढ़ते ज जा रहे हैं, उसी को देखते जा रहे हैं, लग रहे है कि बन जाएगा, बन जाएगा, बन जाएगा, बनने वाल, पांच मिनिट निकल गए, दस मिनिट निकल गए, पता ही नहीं चला, कब पेपर में, इतना सारा time आपने एक question पे invest कर दिया, जबकि सारे question बराबर नंबर के हैं, एक section में अगर हम देखें तो, right, तो यह आपको बिलकुल नहीं करना है, एक डेड़ मिनिट से उपर तो किसी सवाल को नहीं देना है, अगर आपको लगता है कि बन सकता भी है ना, तब भी नहीं देना है इतसे उपर का time, mostly आपको क्या करना होता है उस point पे, उस question को just leave for that moment, उसको वहीं कवहीं छोड़ दो, आगे बढ़ो, you will come back, जब तक बाप वापस आओगे ना, उस सवाल पे, तो शाब आपके दमाग में कुछ refreshment हो चुका होगा, आप इस टक नहीं होगे एक जगा पे, आपको शाब उसका answer फिर बहुत clarity के साथ दिखाई दे, ठीक है, तो इसे पूरी आपकी स्क्रीन है न, तो स्क्रीन में यहाँ पे आपको डाइग्राम दिया है और यहाँ पे राइट अब लिखा है, अब आप कभी उपर स्क्रोल कर रहे हो, कभी नीचे स्क्रोल कर रहे हो, इसी में बहुत चारा टाइम चला जाता है, तो इन वाले ऐसे questions को सि में पहली condition, जब आव एकदम 100% sure हो कि यह question तो पक्का मेरा सही होगा, and second condition जब आपके इतने कम marks, मतलब आपने इतने marks अचीवी नहीं कर पाए अभी तक, कि आपको लग रहा है कि आपका वेपर अराम से निकल जाएगा, मतलब 120 प्लस नहीं हो पा रहे है, तो आपको जगह अब इन questions को भी करना पड़ेगा, otherwise इनको priority पे मत करना, simple बात है, ठीक है, अच्छा, अब time के बारे में बात कर लेते, तो सबसे पहले sections के में कितना कितना time आपको देना है, देखो first round में जब जाओगे न, तो section A को 1 गंटा दोगे, section C को 1 गंटा दोगे, section A को 30 minutes दोगे, and section B 40-45 minutes दोगे, ठीक है, मतलब लगभग यहाँ पर हो गया, आपका 2 गंटा 10 minute का समय, एक first round में, अब second round के बारे में बात करता है, यहाँ पर आपको OMR bubble filling तो करनी नहीं है, आपको टिकमा करना है, साथ साथ के साथ, तो उसमें आपका time तो जाना नहीं है, तो अब मान लेते है 10 minute और छोड़ देते हैं, last का, हमारे पास लगभग हमान लेते हैं, कि 40 minutes यहाँ पर हमारे पास बच जाए, तो second round में आप 40 minutes देंगे, C section में देंगे, आप लगभग 25 minute का समय, A section में जो बन चुके होंगे, वो अरड़ी बन चुके होंगे, 10 minute यहाँ पर दे दो, ठीक है, 35 minute ह 10 minutes यहाँ, and 10 minutes यहाँ पर दे दो, ठीक है, तो इस तरीके से second round में आप, जो अपना time है, उसको manage कर रहे होगे, make sure यह काम आप जरूर कर, because कई बार क्या होते हैं, बच्चे इस चीज को बहुत हलके में लेते हैं, कि time manage करना भी कोई बड़ी जरूरी चीज है क्या, और वापस सारे cases में, क्योंकि online examination है, क्योंकि tech issues, glitches हो ही सकते हैं, errors हो ही सकते हैं, ठीक है, in number of type of चीजे देखी जा सकते हैं, देखी गई हैं previously भी, और बच्चे उसमें बहुत परिशान हुए, तो मैं आपसे एक बात बोलूँगी, अगर ऐसे सारे issues आते हैं, network issues, server issues, server down, hang हो गया आप don't panic, सबसे पहली चीज है, don't panic, है न, panic नहीं करना है, आपको because panic करोगे न, तो कुछ भी result नहीं निकल के आएगा, you just need to calm down yourself, अपनी nerves को calm down करना है, कि भाई, कोई बात नहीं, whatever time I have in my hand, I will utilize that to the fullest and I will make it, like, मैं उसको उतने समय में solve कर लूँगी, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है just खुद को ये भरोसा दिला के जाने, इसके अलावब कुछ और points है, जैसे कि कई बार क्या होते हैं बच्चे जब exam hall के बाहर खड़े होते हैं, जितिन दिर उतने से आपस में दूसरे से बात करे होते हैं, don't do that, बिल्कुल भी नहीं, examination के एक दो दिन पहले से ही, just stop talking to everybody, except your family and well-wishers, उनके अलावब आपको किसी से बात नहीं करनी है, किसी भी ऐसे इनसान से तो बिल्कुल नहीं करनी है, जो आपको tension दे दे, ये पूछके कि अरे ये पढ़ लिया क्या, ये पढ़ लिया क्या, कितनी unit कर ली, हमने तो इतनी कर ली units, हमने तो इस किताब से पढ़ाई इसका बताना, जरा, सीधे बोल दे ना, भाई, मैं इस moment पे, I cannot talk, I cannot speak, I don't want to speak, please let me be alone for this moment, exam के बाद में आप से जो भी discussion करने है, वहाँ पे करेंगे, ठीक है, be this clear, because आपका exam में आपकी जिम्मेदारी है, उसको अपने दिमाग को सही right frame of mind रखना, ठीक है, ओके, ये point होगे, अब examination hall में भी कई बार ऐसे बच्चे मिल जाते हैं, तो उनको भी आपका word करें, don't look here, there, किसी और का बड़ोसी का system खराब हो गया, आप परिशान हो रहे हो रहे, क्या हो गया, क्या हो गया, बिल्कुल नहीं, कुछ नहीं, सब अपने अपने उस वक्त, अपनी सवारी, अप अपने की लोग, वो अपने की लेंगे, because आप उनकी लोगे, आपका खराब हो रहा है, no one will see that afterwards, है न, examination के बाद में कोई नहीं सुनने वाला कि तुम मैं तो दूसरे की help कर रहे थे, इसलिए हम, I am not saying don't help, if you can, you definitely do that, ठीक है, but उसमें आपका कोई रोल है नहीं, तो do your own job, they will manage their own, है न, और उनके help करने के लिए, I am sure की, examination hall में बहुत सारे लोग होंगे, examiner hall, जो भी आपके वहां पर visit करते हैं, जो भी देखते हैं, वो सब वहां पर बहुत सारे लोग, I am sure की होते हैं, ठीक है, तो वो देख लेंगे, इसके अलावा, yes, इसके अलावा और क्या कर सकते time management हो गया, yes, also make sure कि जब आप यहां पर यह लिकर रहे हैं तो एक बार साथ में यहां पर देखते भी जाएं कि कितने कितने questions हमने कर ली हैं, पता चला हमें आते ज्यादा हैं, बट हमने नहीं mark कर पाए for some reason, एक बार चेक कर लेना भाई, उतने उतने mark कर दिये हैं एक sufficient amount of यह and first and second round डोनों में कोशिश है करनी हैं कि negative marking जहां पर भी possible, जहां पर भी तुक्का लग रहे हैं एक दम अंधा तुक्का, वो नहीं लगाना है, logical guessing कहीं पर भी apply हो रही है, please do apply that, उसको apply करो, उसको use करके आप बिलकुल सवाल करो, ठीक है, so yes, this is all for this particular video, all the very best to all of you, ठीक है, all the best and I am sure कि you are going to do amazingly well, बहुत अच्छा करोगे तुम लोग, ठीक है, and बस इस confidence के साथ जाओ बाहर से ही, यह जो tension हो रही है, तुम्हें कि भूल रही है, कुछ नहीं हो रही है, सब याद आजाएगा, वहाँ बैठोगे, examination hall में, exam laptop के सामने, सारे question के answer अपने आग दिमाग में आत अपना ख्याल रखो, take care everyone, जो लोग जून के लिए पढ़ना चाहते हैं, आपके बास आज का offer है, जिसमें आप जॉइन कर सकते हो, by using the code DeepShikha, which is my name, take care everyone, bye, अपना ख्याल रखे, बाकी इस pass भी आपकी ले सकते, by using the code DeepShikha pass, ठीक है, bye everyone.